आप देख सकते हैं ये लैपटॉप है आपका असूस का X509U A, मतलब दो साल पहले का है, ब्रांड सेवन जनरेशन का है और ये थोड़ा स्लो काम कर रहा है। तभी इसमें हम लोग एस एस डी लगाने वाले हैं और वही प्रोसेस आपको पूरा दिखाएंगे कि कैसे आपको एस एस डी इसमें लगा के करना है। तो चलिए मेरे साथ वीडियो में बने रहिए।
तो आपको इसके जितने भी स्क्रू है सारे खोल लेने हैं।
अब इसको आपको आराम से इसे उठा लेना। देखिए पूरी तरीके से बाहर आ गया। आप यहाँ पे देख सकते हैं, मैं आपको करीब से दिखा देता हूँ। ये आपका एसएसडी का स्लॉट है और यहाँ पे आपका एसएसडी कसाएगा नट से और यहाँ पे आपका एसएसडी लगेगा। तो मैं अभी इसको लगा लेता हूँ और आपको दिखाता हूँ। ये मेरा कंसिस्टेंट का एसएसडी है एनवीएमई दो सौ छप्पन जी बी का, तो इसी को मैं, मैं लगाने वाला हूँ।
तो मैंने एसएसडी को <clears throat> इसके रैपर से निकाल लिया है। अब इसको आपको यहाँ से अच्छा से मिला के निकालना है। देखिए इसमें जो पॉइंटर है उसको उसमें मिलाना है और अच्छे से उसमें अंदर की ओर ढकेलना है। जब आप ढकेलिएगा तो खट का आवाज़ आएगा इसमें। मैं आपको दिखाऊंगा अभी।
अच्छे से प्रेस करना है,
इस तरीके की आपको आवाज़ आएगी खट के। उसके बाद इसको यहाँ पे मैच कर लेना है इसको और यहाँ पे इसके स्क्रू से कट कस लेना है। जनरली इसमें स्क्रू नहीं रहता है तो आपको जब ये ख़रीदने जाइएगा तो वहीं से स्क्रू मांग लीजिएगा। उसके बाद इसको स्क्रू से टाइट कर देना है और जैसे ही टाइट हो जाएगी उसके बाद इसका जो बैक पैनल है उसको आपको इसका स्क्रू जितने भी स्क्रू अभी आपने खोले होंगे वो सारे स्क्रू से इसको फिर से पुनः बंद कर लेना है। तो अभी मैं फ़िलहाल इसको अपना जो भी एस एस डी है इसको मैं <coughs> बढ़िया से कस लेता हूँ। कसने के बाद इसका बैक पैनल लगा दूँगा। अब इसका जो बैक पैनल है इसमें खपा लेना है। अभी आपको इसको टाइट नहीं करना, पहले एक बार चेक कर लेना चालू करके कि एस एस डी सपोर्ट कर रहा है कि नहीं, डिटेक्ट कर रहा है कि नहीं। तो अभी फ़िलहाल इसको खपा लेते हैं, इसको फिर से इसको ऑन करके देखते हैं कि इसमें एस एस डी हो रहा है कि नहीं। तो ऑन करने के लिए आपको जैसे पावर बटन प्रेस कीजिएगा तो आपको एफ टू दबा के रखना है, तभी ये बायोस में बूट करेगा। तो दबा के रखा हूँ मैं, अब देखता हूँ बूट होने के बाद ये डिटेक्ट कर रहा है या नहीं डिटेक्ट कर रहा है। सो तो आप देख सकते हैं इसका अभी स्टोरेज डिवाइस में सिर्फ मेरा हार्ड डिस्क मतलब शो कर रहा है। अब यहाँ से आपको चेंज करना है, सीरियल पोर्ट एक खाली है, फिर से आपको चेंज करना है, फिर चेंज करना है। तो देख सकते हैं ये मेरा एन वी एम ई दो सौ छप्पन वाला डिटेक्ट कर चुका है। अब जैसे यहाँ आपको पता चल जाए कि आपका एस एस डी डिटेक्ट कर चुका है, उसके बाद आपको सिस्टम को पुनः बंद करके इसे जितने भी स्क्रूप होते हैं उसके कस लेने हैं। तो मैं फटाफट स्क्रूप कस कर कर आपको स्क्रीन में फ़ौरन वापस ले आता हूँ। अब देखिए मैं सिस्टम ऑन करता हूँ, आपको एफ टू प्रेस करके रखना पावर बटन दबाने के बाद, और अपना जो पेन ड्राइव है बूटेबल उसको लगा लेना पहले ऑन करने से। तो चलिए बूट मेन्यू में आने का वेट करते हैं। तो बूट मेन्यू में आने के बाद आप या तो माउस से या फिर एफ एट दबा सकते हैं। मैं एफ एट दबा लिया और यहाँ से आपको अपना पेन ड्राइव चूज कर लेना है।
उसके बाद यहाँ से अपना ऑपरेटिंग सिस्टम आपको सेलेक्ट कर लेना। मेरा एक ही पेन ड्राइव में बहुत सारा ऑपरेटिंग सिस्टम मैंने डाल कर रखा है, तो मैं विंडोज़ 11 यहाँ पे सेलेक्ट कर लेता हूँ। उसके बाद आपको यहाँ पे नीचे में मतलब सेकेंड नंबर में विन टू बूट मोड में चल जाना है। ये कुछ टाइम लेगा थोड़ा सा, उसके बाद तुरंत लोड होकर आपको बूट में ले चलेगा और फिर आगे का प्रोसेस मैं आपको बताऊँगा। तो यहाँ मैं वीडियो फास्ट फॉरवर्ड कर देता हूँ।
बूट हो गया है देखिए सिस्टम हंड्रेड परसेंट होने के बाद। अब थोड़ा सा वेट करना है ताकि इसका सेटअप स्टार्ट हो जाए। देख सकते हैं ब्लू स्क्रीन आ गया। अब यहाँ से आपको नेक्स्ट करना है, फिर इंस्टॉल में दबाना है, उसके बाद वेट करना है सेटअप स्टार्ट होने तक। तुरंत हो जाता है, ज़्यादा टाइम नहीं लेता है, कभी-कभी थोड़ा सा टाइम ले लेता है। देख सकते हैं आगे बढ़ गए। अब देखिए सिस्टम इसको सपोर्ट नहीं करता है, तो यहाँ पे हम लोग बाईपास करेंगे। तो इसके लिए आपको अपने कीबोर्ड में शिफ्ट प्लस एफ टेन दबाना है। उसके बाद यहाँ पे आपको नोटपैड लिखना है और यहाँ पे फाइल में जाना है, ओपन फाइल में जाना है, फिर अपना पेन ड्राइव सेलेक्ट करना है जिसमें वो बाईपास फाइल है। और यहाँ पे नीचे में आ, दिखेगा नहीं आपको, यहाँ पे ऑल वाला में सेलेक्ट करना है और ऑल कर देना वहाँ पे। उसके बाद आ, जो बाईपास फाइल है उसमें राइट क्लिक करके मर्ज करना है और येस करना है और ओके करना है। और ये फाइल आपको डिस्क्रिप्शन में बताया गया कि कैसे बनेगा। अब यहाँ पे कट करना है आपको और इंस्टॉल में फिर से दबाना है। देखिए आगे पड़ गया। अब यहाँ पे नेक्स्ट करना है आपको, इंस्टॉल और नेक्स्ट करना है फिर से यहाँ पे। उसके बाद जो आपका <coughs> एस एस डी है उसको सेलेक्ट करके और यहाँ पे आपको ऊपर वाला हार्ड ड्राइव है जो जीरो दिखा रहा है, जो वन है वो आपका एस एस डी है, मेरा विंडोज़ 11 वाला है। अब यहाँ पे नेक्स्ट करना है। देख सकते हैं अभी यहाँ पे कुछ एरर दिखा रहा है, अभी भी एरर दिखा रहा है यहाँ पे। चलिए अब इसमें फॉर्मेट करके एक बार ट्राई करते हैं। पहले फॉर्मेट कर लेते हैं। अब देखिए यस करना है यहाँ पे, अब नेक्स्ट क्लिक करके देखते हैं। देख सकते हैं ये फिर से आगे नहीं बढ़ने दे रहा है। चलिए इसको विंडोज़ कमांड के थ्रू फिक्स करने का कोशिश करते हैं। इसके लिए आपको एफ टेन फिर से दबाना है शिफ्ट के साथ, और उसके बाद यहाँ पे डिस्क पार्ट लिख के इंटर दबाना है। उसके बाद यहाँ पे आपको लिखना है लिस्ट डिस्क और इंटर। उसके बाद आपको यहाँ पे देख लेना अपना जो एस एस डी किस नंबर का है। तो देख सकते हैं मेरा ये जो दो सौ छप्पन वाला है वो आपका डिस्क वन है जो कि मेरा एस एस डी है। ऊपर वाला मेरा हार्ड ड्राइव है, नीचे वाला जो मेरा पेन ड्राइव है टू नंबर में वो मेरा पेन ड्राइव है। तो आपको जो भी आपका एस एस डी का मतलब लेटर हो उसी को लिखना है यहाँ पे। आ, उसके बाद यहाँ पे आपको लिखना है सेलेक्ट, आपको लिखना है यहाँ पे सेलेक्ट और लिखना है डिस्क वन। याद रखें लेटर मतलब जो नंबर है वो अच्छे से डालें, गलत नंबर नहीं डालें। और उसके बाद आपको क्लीन करना है, क्लीन लिख के इंटर। उसके बाद फिर यहाँ आपको नेक्स्ट कमांड में लिखना है क्रिएट पार्टीशन प्राइमरी लिखना रहता है, जो आप स्क्रीन में देख सकते हैं कैसे लिखना है। सो
ये कमांड आप जैसे लिख लें उसके बाद आपको इंटर टाइप करना है। उसके बाद फिर से आपको यहाँ पे टाइप करना है फॉर्मेट और F S equal to file system जो होता है उसको आपको एन टी एफ एस रखना है और हिट इंटर कर देना है। उसके बाद थोड़ा सा वेट करना है, ये थोड़ा सा टाइम लेता है। उसके बाद ये तुरंत आपको आगे बढ़ जाएगा। मैं वीडियो फास्ट फॉरवर्ड कर देता हूँ। तो ये हंड्रेड परसेंट हो चुका है। अब अब आपको यहाँ से फिर से एक और कमांड टाइप टाइप करना है। तो आप कमांड देख सकते हैं, यहाँ पे लिखना है आपको असाइन और इंटर दबाना है। इससे होगा कि आपके ड्राइवर जो भी अभी ये मतलब पार्टीशन बना है उसको ड्राइवर ड्राइव एक लेटर मिल जाएगा जिससे वो विजिबल हो जाएगा। उसके बाद आपको यहाँ पे एक्टिव लिख के और इंटर कर देना है। तो ये पूरा पार्ट जो करना था आप कर चुके हैं। यहाँ पे आप एग्जिट लिख के आपको बाहर निकल आना है और फिर से एक बार एग्जिट लिखना है और इंटर दबाना है। अब चलिए फिर से ट्राई करते हैं। देख सकते हैं ये सेम एरर है, ये अभी भी ठीक नहीं हो पा रहा है। चलिए अब एक बार फिर से बैक मार के फिर से एक बार आगे आके ट्राई करते हैं। नेक्स्ट, देखिए फिर से ये नहीं हो रहा है। अब अब हम लोग इसमें कोई दूसरा मेथड ट्राई करेंगे। आ, इसको अब ये तो ड्राइव इससे भी नहीं काम कर रहा है। अब चलिए इसको एक थर्ड पार्टी सॉफ्टवेयर के थ्रू फिक्स करने का कोशिश करते हैं। तो उसके लिए आपको <clears throat> अपना सिस्टम को फिर से बूट करके और उस सॉफ्टवेयर में फिर मतलब बूट करना है। तो मैं एफ टू में जाके, क्योंकि मेरा एक ही पेन ड्राइव जो बूटेबल बना हुआ है उसी में मेरा सारा मतलब ऑपरेटिंग सिस्टम या जो भी फिक्स करने वाला रहता है, तो उसी में एफ एट दबा के फिर से मैं यहाँ पे अपना पेन ड्राइव सेलेक्ट कर लेता हूँ। उसके बाद आपको यहाँ पे जो फर्स्ट वाला है U S E G U S, उसमें आपको इंटर करना है और यहाँ पे बूट वाला ऑप्शन में जाना है, ऊपर वाला सबसे फर्स्ट वाला में। कभी-कभी इसमें बूट नहीं करने देता, तो आप अगर ऊपर नहीं काम करें नीचे वाला ट्राई कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ पे आपको अपना जो एस एस डी उसमें राइट क्लिक करना है और डिलीट दबाना है और येस करना है। उसके बाद आपको एक्सक्यूट करना है इस कमांड को जो अभी आप किए हैं और अप्लाई पे क्लिक करना है। उसके बाद कुछ टाइम लगता है, तुरंत ये हो जाता है। देख सकते हैं अभी इसका टाइमिंग चल रहा है। अब ये जो भी इसका पार्टीशन था वो डिलीट हो चुका है। अब इसमें फिर से पार्टीशन आपको क्रिएट करना है और अप्लाई पे यहाँ पे आपको जो इसमें छेड़छाड़ नहीं करना है, सारा चीज़ वैसे ही रहने देना है। और यहाँ पे पार्टीशन का जो भी आपका लेवल एक देना था उसको दे के और यहाँ पे एडवांस वाला ऑप्शन जो नीचे दिख रहा है उसमें जाके लॉजिकल से प्राइमरी कर लें। और इसके बाद यहाँ पे आपको लॉजिकल से प्राइमरी करने के बाद इधर कुछ छेड़छाड़ नहीं करना है, इधर जो है सब चीज़ रहने देना और ओके कर देना है। उसके बाद फिर से एक्सक्यूट करना है, अप्लाई करना है और वेट करना है पूरा प्रोसेस होने का। तो ये देख सकते हैं अभी पंचानवे परसेंट में है। ये जल्दी ज़्यादा टाइम नहीं लगता ये सब में। तो ये ऑपरेशन हो चुका है। अब फिर से चलते हैं इसका डैशबोर्ड में। अब यहाँ पे आपको राइट क्लिक करना है और एडवांस में जाना है और सेट एक्टिव में क्लिक करना है और येस करना है, एक्सक्यूट करना है, फिर से अप्लाई पे क्लिक करना है।
और वेट करना है पूरा इसका हंड्रेड परसेंट या कंप्लीट होने का। तुरंत हो जाता है, ज़्यादा टाइम ये नहीं लेता है। और जैसे ये कंप्लीट हो जाए फिर से आपको आ, सारा चीज़ बंद करके और अपने सिस्टम को रिबूट करके और फिर से आपको पेन ड्राइव से आपको आ, जो भी इसका मतलब बूटेबल पेन ड्राइव है उससे आपको बूट करके विंडोज़ बनाना। फिर से आपको ऑन करके एफ टू दबाइए रखना है। एफ टू दबाए रखने के बाद आपको वेट करना है, उसके बाद एफ एट दबाना है। फिर से आपको यहाँ पे अपना पेन ड्राइव सेलेक्ट करना है और इंटर दबाना है। उसके बाद फिर से आपको जो ऑपरेटिंग सिस्टम यानी विंडोज़ इलेवन करना है तो उसमें जाना है। फिर से इसको आपको जो मोड में आपका वाला में काम करे उस मोड में दबा के आपको इंटर करना है। और ये थोड़ा सा टाइम लेता है लोड होने में, उसके बाद ये तुरंत मतलब फटाफट सारा चीज़ हो जाता है। देख सकते हैं ये चालू हो चुका है। अब फिर से आपको यहाँ पे बाईपास करना पड़ेगा, तो फिर से यहाँ आपको जैसे यहाँ आ जाए नेक्स्ट करना है, उसके बाद एफ टेन और वो दबाना है, एफ मतलब शिफ्ट और एफ टेन, नोटपैड लिखना है। उसके बाद आपको नोटपैड लिखने के बाद इंटर दबा लेना है। उसके बाद फिर से आपको फाइल में जाना है, ओपन, उसके बाद ओपन या न्यू किसी में जा सकते हैं। उसके बाद दिस पीसी में जाना है आपको। उसके बाद यहाँ पे आपको अपना पेन ड्राइव सेलेक्ट करना है जिसमें वो फाइल है, और यहाँ पे उसमें क्लिक करके ऑल आपको दबाना है। राइट क्लिक करके अपना फाइल में जो मर्ज कर लेना है। और ये फाइल आपको डिस्क्रिप्शन में बताया गया कि कैसे बनाया जाता है, तो आप अपने डिस्क्रिप्शन में देख के बना लो। उसके बाद आपको नेक्स्ट करना है इंस्टॉल में करने के लिए। इंस्टॉल दबा थोड़ा सा यहाँ वेट करना है, सेटअप स्टार्ट लेता है, थोड़ा टाइम लगता है इसमें, ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा, तुरंत हो जाएगा। देखते हैं इस बार प्रॉब्लम फिक्स होता है कि नहीं। अगर इस बार प्रॉब्लम फिक्स नहीं होता है तो आपको एक नया तरीका बताएंगे जिससे ये पूरा तरीके से फिक्स होगा कि ऐसा प्रॉब्लम को आप कैसे फिक्स कर सकते हैं। अब यहाँ पे आप फिर से पेन अपना एस एस डी सेलेक्ट करें और नेक्स्ट करें। देखिए प्रॉब्लम नहीं फिक्स हुआ अभी भी। अब क्या करना है, आपको अपना सिस्टम को शट डाउन करके फिर से आपको बूट करना है, आपको बायोस में जाना है। तो चलिए एफ टू दबा के रखिए। यहाँ पे बायोस में आने के बाद यहीं पे गेम चेंजर है, यहीं पे आपको ध्यान से करना है। एफ एट दबाने के बाद आपका यहाँ जो पेन ड्राइव है अभी यू एफ आई में करना है, सैंड डिस्क। आपको सही से दिख नहीं हो रहा, थोड़ा कैमरा क्वालिटी ख़राब है। तो पहले हम लोग सैंड डिस्क में जाते थे, मतलब आपको आपका पेन ड्राइव को यू एफ आई में बूट करना है, मतलब यू एफ आई जो बूटेबल सपोर्टेड है उसमें जाकर बूट करना है। इसमें बूट करने के बाद आपको एक बार में पार हो जाएगा। इसके बाद आपको यहाँ के अपना विंडोज़ इलेवन सेलेक्ट कर लेना है और जिस मोड में भी आपका सिस्टम बूट करे आपको वो मोड सेलेक्ट कर लेना। मेरा वाला में तो अभी नीचे वाला सेलेक्ट कर रहा है तो मैं वही कर ले रहा हूँ। अब ये प्रोसेस फटाफट होगा हंड्रेड परसेंट। उसके बाद फिर ले चलता हूँ, देखता हूँ कि ये प्रॉब्लम इसमें फिक्स होता है कि नहीं होता है। इसे हम हंड्रेड परसेंट श्योर हैं इस बार कि इस बार प्रॉब्लम फिक्स हो जाएगा। थोड़ा सा कैमरा क्वालिटी ख़राब हो गया है उसके लिए सॉरी, क्योंकि उतना अच्छा से दिख नहीं रहा है इसमें। बट इसमें पूरा कोशिश कर रहे हैं कि आपको बता पाए कि प्रॉब्लम को ऐसा रहे तो कैसे फिक्स कर सकते हैं। सो देख सकते हैं जब आप यू एफ आई में बूट करते हैं तो इसका स्क्रीन भी कुछ अलग टाइप के दिखता है, अभी थोड़ा लंबा लंबा दिख रहा है। फिर से आपको यहाँ सेम प्रोसेस करना है, तो नोटपैड फाइल में जाना है। आ, यही चीज़ बार बार <laughs> थोड़ा वीडियो लंबा हो जा रहा है, इसी के कारण हर प्रोसेस को दोबारा बताना पड़ रहा है। और कैमरा क्वालिटी के लिए सॉरी, क्योंकि उस टाइम मैं दूसरा मोबाइल से रिकॉर्डिंग कर रहा था, लेकिन अब फिर से अपना मोबाइल से रिकॉर्डिंग कर रहा हूँ तो मेरा मोबाइल उतना अच्छा से आता नहीं है।
यहाँ पे मर्ज करने के बाद आप ओके दबाना है और उसके बाद नेक्स्ट पे क्लिक करना है, इंस्टॉल करना है। थोड़ा देर यहाँ पे वेट करना है आपको, ज़्यादा नहीं तो ये तुरंत पास हो जाता है। हम्म, देखिए पास हो गया। उसके बाद यहाँ पे एक्सेप्ट वाला बॉक्स में टिक कर लेना है और नेक्स्ट पे क्लिक करना है। उसके बाद आपको अपना यहाँ पे एस एस डी सेलेक्ट कर लेना है। मैंने चेक करने के लिए कुछ फाइल इसमें बनाए थे, तब मैं आपको बता रहा हूँ कि काम कर रहा है। तो पहले मैं सारे पार्टीशन को डिलीट कर लेता हूँ एस एस डी से। उसके बाद जब आपको आएंगे तो एस एस डी को सेलेक्ट करना और नेक्स्ट सिंपली क्लिक, क्लिक करना है। उसके बाद ये आगे बढ़ जाएगा। देख सकते हैं आप आगे बढ़ गया, क्योंकि मैंने पहले इसको पहले टेस्ट कर लिया था, उसके बाद मैंने फिर से वीडियो रिकॉर्डिंग किया था, तब मुझे पता चला कि इसको ऐसे फिक्स कर सकते हैं। मतलब आपको जब भी ऐसा प्रॉब्लम करे, आप सारा ये यूट्यूब से नेट से ट्राई कर लें, तो आपको एक बार क्या करना है कि आपको अपना, जैसे हर बार मेरा सिस्टम लेजेसिंग में बूट हो रहा था, अब जब नेक्स्ट टाइम आप बूट कीजिएगा तो उसको यू एफ आई में बूट करना है। यू एफ आई में बूट करने के बाद ये प्रॉब्लम ऑटोमेटिक फिक्स हो गया, इसमें कुछ नहीं मांगा। देख सकते हैं आप एकदम स्मूथली बढ़ गया यहाँ से। अब ये आगे वाला प्रोसेस हो रहा है, नेक्स्ट नेक्स्ट नेक्स्ट, इसमें बस आपको करते रहना, आपका सिस्टम दो तीन बार रीस्टार्ट लेगा। तो मैं ये सब प्रोसेस को थोड़ा स्पीड कर लेता हूँ। अब सिस्टम रिबूट होगा तो जो पेन ड्राइव लगाए उसको आप खींच लें, क्योंकि पेन ड्राइव लगाए रखने के जरूरी नहीं पड़ता है। देख सकते हैं मैं अपना पेन ड्राइव निकाल दिया है। अब इसके बाद आपको सिस्टम भी बूट होगा और ये नेक्स्ट नेक्स्ट मतलब इंस्टॉलेशन में दो तीन बार आपको क्या बोलते हैं रीस्टार्ट होता है, तो उसमें आप घबराएं नहीं, क्योंकि ये सिस्टम का अपना प्रोसेस है। रीस्टार्ट होगा, नेक्स्ट मांगेगा। आज सिंपली ये बहुत सिंपल हो गया विंडोज़ इंस्टॉलेशन। आपको simply next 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 सारे ऑप्शन में करते जाना है, जहाँ नाम मांगेगा वह नाम डालना है। मैं आपको वीडियो में पूरा बताने जा रहा हूँ कि कैसे कैसे आपको करना है। अभी देख सकते हैं ये कुछ कुछ ले रहा है। अब मैं वीडियो को थोड़ा कट कर दूंगा क्योंकि ज़्यादा लंबा बनाने से फ़ायदा नहीं। तो देख सकते हैं फाइनली सिस्टम स्टार्ट हो रहा है। अब यहाँ जैसे स्टार्ट होगा उसके बाद पहला आपको कंट्री सेलेक्ट करना है। तो मैं फटाक ले यहाँ पे अपना जो भी कंट्री सेलेक्ट करना है, पे इंडिया, इंडिया में कंट्री सेलेक्ट कर लेता हूँ। तो आपको फटाफट ऊपर आ जाना है और इंडिया सेलेक्ट कर लेना है यहाँ पे। चलिए इंडिया इंडिया इंडिया, अब नेक्स्ट करना है। उसके बाद यहाँ पे अपना कीबोर्ड लेआउट सेलेक्ट कर ले, इंडिया में सेलेक्ट कर ले और स्किप मारना है यहाँ पे। दोबारा आप जब ऑन हो जाएगा तब आ, मतलब अलग कीबोर्ड लेआउट है उसको सेलेक्ट करिए। यहाँ पे आपका जो वाईफाई रहेगा उसको कनेक्ट कर लेना है। यहाँ पे आपको अपना वाईफाई का पासवर्ड देके नेक्स्ट कर लेना। इससे ये होगा कि सिस्टम अपने सर्वर से कनेक्ट होके आ, जो भी अपडेट्स रहेंगे उसको देखेगा और फिर अपडेट करेगा फटाक ले, ताकि आपका सिस्टम स्मूथली काम करे और वायरस वगैरह से बचा रहे। तो मैं ये जितने भी प्रोसेस है थोड़ा स्पीड में करूँगा ताकि वीडियो थोड़ा छोटा बन सके। ऑलरेडी वीडियो बहुत लंबा हो चुका है क्योंकि ये दो तीन प्रॉब्लम जो आए हैं जिसके कारण इंस्टॉलेशन नहीं हो रहा था।
तो मैंने कुछ पार्ट कट कर दिया जिसमें रीस्टार्ट होता है। अब यहाँ पे आपको अपना डिवाइस का नाम देना है, तो जो भी आपका डिवाइस का नाम रहे वो दे के आपको यहाँ पे सिंपली नेक्स्ट पे क्लिक करना है। अब यहाँ पे आपको सिंपली अपने माइक्रोसॉफ्ट आईडी से लॉगिन कर रहा है। अगर आपके पास नहीं है तो क्रिएट न्यू में दबा के नया अकाउंट क्रिएट कर लें। उसके बाद आपको यहाँ पे आपका पिन मांगा जाएगा, तो आप यहाँ पे पिन नया बना लें, जिससे आपका सिस्टम जब भी चालू होगा तो आपको ये पिन मांगा जाएगा लॉगिन करने टाइम। उसके बाद आपको कोई प्रोसेस बचा नहीं है, बस सिंपली नेक्स्ट नेक्स्ट करते जाना है। या पिन डालने के बाद ये थोड़ा सा टाइम लेता है। मैं वीडियो को कट कट करते रहा हूँ, जा रहा हूँ ताकि थोड़ा वीडियो छोटा हो, क्योंकि वीडियो लंबा हो चुका है। यहाँ पे आपको सेटअप एज अ न्यू और नेक्स्ट पे क्लिक करना है। उसके बाद आ, आगे में जो ऑप्शन आएगा उसमें स्क्रॉल डाउन करके आपको नेक्स्ट दबाना है। उसके बाद एक डेस्कटॉप कस्टमाइजेशन का ऑप्शन आएगा, तो चलिए नेक्स्ट कर लेते हैं यहाँ पे। अब यहाँ पे जो ऑप्शन आएगा इसमें अगर कोई मन करता है तो आप सेलेक्ट कर लें, नहीं तो सिंपली स्किप क्लिक करके और आगे बढ़ जाए। इसके बाद फिर थोड़ा सा कुछ प्रोसेस होगा। तो वीडियो ऑलरेडी लंबा हो चुका है, तो मैं जल्दी जल्दी इसको फिनिश करने की कोशिश कर रहा हूँ। और आप देख ही सकते हैं कि इस बार कितना प्रॉब्लम हुआ। यहाँ पे नेक्स्ट क्लिक करना है आपको। तो इस तरह का जब प्रॉब्लम हो तो ये तीन वे बताए, तीनों वे में कोई एक वे आपको फिक्स कर देगा। मतलब किसी ये, ये तीनों वे से किसी ना किसी एक से फिक्स होकर हो चुका। मैं तो इंटरनेट पर सर्च किया, वो दो नहीं काम किया, तो लास्ट में ये तीसरा अपने से ट्राई किया तो काम कर गया। तो आप इस तरह से अगर ऐसा प्रॉब्लम हो तो आप फिक्स कर सकते हैं। इसके बाद सिस्टम चालू होगा, उसके बाद सिंपली वीडियो को एंड करेंगे, ज़्यादा कुछ नहीं बताएंगे इसमें। तो बस वीडियो अब चा वीडियो मतलब सिस्टम जितना जल्दी हो सके चालू हो जाए। देख सकते हैं अब ये लास्ट स्टेज में आ चुका है और अब ना अब ये सिस्टम चालू ही हो जाएगा हमको लगता है। तो फाइनली सिस्टम चालू होने वाला है और सिस्टम चालू हो भी चुका है। तो अब यहाँ पे आपको अपना दिस पीसी में खोल लेना है और देखना आपका सारा हार्ड ड्राइव दिख रहा है कि नहीं। तो देख सकते हैं मेरा सारा हार्ड ड्राइव दिख रहा है। कैमरा क्वालिटी थोड़ा ख़राब है, उसके लिए सॉरी। तो इस वीडियो में इतना ही था। आप देख सकते हैं कैसे Asus के लैपटॉप का आप स्पीड अप कर सकते हैं। तो इस वीडियो में इतना ही। अब मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, लेते हैं आपसे विदा। Thank you.